नमस्कार, INBCN NEWS में आपका स्वागत है। आइए रूबरू होते हैं आज की ताजा खबरों से। पचास हजार रुपयों की फिरौती के लिए अगवा किए गए युवक को दो घंटे के भीतर छापा मारकर अपराधियों से सकुशल छुड़ाने में महाराष्ट्र के जलगांव पुलिस को सफलता प्राप्त हुई है। आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। महाराष्ट्र पुलिस मामले की जांच कर रही है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार उमरवाड़ा थाना क्षेत्र का रहने वाला 19 वर्षीय युवक अमित वंशकार उमरवाड़ा से 20 तारीख को महाराष्ट्र के नांदोरा कैंसर की दवाई लेने गया था, लेकिन युवक का अपहरण कर अपराधियों ने परिवार के लोगों से फोन के जरिए पैसे की मांग की। परिजनों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। मामले की गंभीरता को समझते हुए महाराष्ट्र के जलगांव पुलिस अधीक्षक ने संपर्क किया और अपहरण हुए युवक को दो घंटे के भीतर सकुशल छुड़ाने में सफलता मिली। छिंदवाड़ा एडिशनल एसपी अवधेश प्रताप सिंह ने बताया कि अमित वंशकार अपनी बुआ के लिए कैंसर की दवाई लेने के लिए महाराष्ट्र के नांदोरा गया था, लेकिन उनके परिजनों से फोन के माध्यम से जानकारी मिली कि कुछ लोगों ने उसे बंधक बना लिया और पैसे की मांग कर रहे हैं और पैसे प्राप्त नहीं होने पर क्षति पहुंचाने की बात कर रहे हैं। परिजनों ने तत्काल इसकी सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद महाराष्ट्र पुलिस से संपर्क कर दो घंटे के अंदर जलगांव महाराष्ट्र पुलिस में मौके पर पहुंचकर युवक को अपहरणकर्ता उसके चंगुल से छुड़ा लिया और छिंदवाड़ा पुलिस और युवक के परिजन युवक को लेने महाराष्ट्र रवाना हो गए हैं।
आज प्रातः लगभग 11 बजे के आसपास थाना प्रभारी अमरवाड़ा को एक सूचना प्राप्त हुई कि एक अमित वंशकार नाम का 19 वर्षीय युवक है, जो नंदौरा महाराष्ट्र में कल 20 तारीख को अपने बुआ की कैंसर की दवाई लेने के कह करके गया था। आज उसके पास में सूचना प्राप्त हुई जो परिवारजनों को फ़ोन के माध्यम से कि मुझे कुछ लोगों ने बंधक बना लिया है और कुछ पैसों की मांग कर रहे हैं और धमकियां दे रहे हैं कि यदि पैसे प्राप्त नहीं हुए तो उसको क्षति पहुंचाएंगे। ये सूचना तत्काल पुलिस थाने भेजी गई और वो पूरी जानकारी लेकर के पुलिस अधीक्षक छिंदवाड़ा स्वयं सक्रिय हुए और जो जलगांव पुलिस अधीक्षक है वो पूरी जानकारी वहाँ पर भेजी गई, उनसे बात की गई और पूरी तत्परता से इसमें बहुत शीघ्र काम हुआ और दो घंटे के अंदर जलगांव जिले की पुलिस ने स्पॉट आइडेंटिफाई किया और वहाँ पहुँच करके युवक को बरामद कर लिया। इसमें जलगांव पुलिस उसमें अपने स्तर पर जो वहाँ घटना का घटित हुआ है उस पर कार्रवाई कर रही है और जो युवक है उसके परिजन और कुछ पुलिस के कर्मचारी हैं वो यहाँ से रवाना हो चुके हैं उसे वापस लाने। युवक अकेला गया हुआ था, दवाई लाने के लिए गया हुआ था। घर में उसने यही बताया था बुआ को कैंसर है उसकी, और उसके पश्चात अगले ही दिन ये वहाँ से सूचना प्राप्त हुई जिस पर तत्काल कार्रवाई की गई है। दोनों जो ज़िले या मैं कहूँगा दोनों ही राज्यों का समन्वय इसमें काम किया और दो घंटे के अंदर ही पुलिस की युवक की रिकवरी हो गई।
छिंदवाड़ा से शेखर राजपूत की रिपोर्ट। छिंदवाड़ा जिले के जुन्नरदेव क्षेत्र से एक शर्मनाक तस्वीर सामने आ रही है, जहां पर एक महिला अपने बीमार पति को ठेले में लिटाकर अस्पताल ले जाते हुए नजर आ रही है। सरकार और प्रशासन चाहे लाख दावे करे या पीठ थपथपाए, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही नजर आती है। आज भी प्रदेश में गरीब वर्ग स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए दर दर भटक रहा है। हम बात कर रहे हैं जिले के जुन्नरदेव नगर की, जहां वास्तविकता को झंझोर करने वाली तस्वीर सामने आई है। दरअसल जुन्नरदेव निवासी मजदूर हेमंत का पैर भोपाल में मजदूरी का कार्य करते वक्त कट गया था। भोपाल में उचित सहायता न मिलने के कारण पत्नी उसे लेकर जुन्नरदेव पहुंची, लेकिन यहां उसका इलाज करवाने जब उसे अस्पताल पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस की मदद नहीं मिली तो महिला उसे हाथ ठेला पर लाद कर अस्पताल पहुंची। इस महिला का नाम गीता नागवंशी बताया जा रहा है और पति का नाम हेमंत नागवंशी है। वीडियो में एक महिला पति का इलाज कराने के लिए ठेले पर तीन किलोमीटर दूर हॉस्पिटल तक अकेले लेकर जाती हुई नजर आ रही है। महिला ने बताया कि कई बार कॉल शासकीय एम्बुलेंस के नंबर पर 108 पर कॉल करने के बाद भी सुविधा नहीं मिलने के कारण उसे मजबूरन अपने पति को ठेले में लिटाकर अस्पताल पहुंचाना पड़ा। वहीं छिंदवाड़ा के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जीसी चौरसिया का कहना है कि बहुत लंबे समय तक अस्पतालों को एम्बुलेंस नहीं दी गई है। 108 और जननी एक्सप्रेस के माध्यम से सुविधा दी जा रही है। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा कि लोगों में जागरूकता की कमी है, जिसके कारण उन्हें सुविधा नहीं मिल पा रही है।
नहीं देखिए, अतिरिक्त वाहन हॉस्पिटल को अब नहीं दिए जा रहे, कई सालों से नहीं दिए गए। और जो अब सारी सेवाएं जो है 108 के माध्यम से और जननी एक्सप्रेस के माध्यम से ही संचालित हो रही है। अलग से कोई वाहन अब नहीं दिए जा रहे हैं। जिनके पास पुराने हैं वो वो हैं कंटिन्यू। विधायक निधि द्वारा भी कहीं कहीं दी गई थी, कोविड के समय में एम्बुलेंस वगैरह दी गई है। तो लेकिन डिमांड करने से मिल जाती है सुविधा, ऐसा नहीं है।
एंबुलेंस को, लेकिन पहुंच नहीं पाई, उसने वेट।
हाँ नहीं, अब हो सकता है, देखिए क्या होता है कि एम्बुलेंस अगर कभी कहीं इंगेज हो गई या वहाँ से चली गई, केस छिंदवाड़ा आ गई या nagpur चली गई, गाड़ियाँ लिमिटेड जहाँ रहती हैं तो वहाँ थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। फिर भी शासन के बिल्कुल निर्देश है कि चाहे कितने भी डिस्टेंस हो, वहाँ अगर दूसरी गाड़ी जो नियर बाई उपलब्ध होगी तो उसको उपलब्ध करा दी जाती है और करा भी रहे हैं।
छिंदवाड़ा से शेखर राजपूत की रिपोर्ट। तुमसर शहर में सुबह से लगातार भारी बारिश होने से शहर में जगह-जगह रास्ते और घरों में पानी घुसा है। वहीं तुमसर के वन परिक्षेत्र कार्यालय और क्वार्टर में पानी घुस जाने से खाने की सामग्री खराब हुई है। प्रशासन को ध्यान देने की जरूरत। परिवहन आयुक्त महाराष्ट्र राज्य के निर्देशन में उपक्षेत्रीय परिवहन अधिकारी अकोला जयश्री दुतोंडे के मार्गदर्शन में स्कूल बस चालकों, यात्री बस चालकों, ऑटो चालकों और अन्य यात्री वाहन चालकों के लिए मुफ्त स्वास्थ्य एवं नेत्र जांच शिविर आदि उपक्षेत्रीय परिवहन कार्यालय अकोला के माध्यम में अगस्त 2023 में शासकीय महाविद्यालय के नेत्र एवं नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रमोद इंगले द्वारा नेत्र एवं जांच स्वास्थ्य परीक्षण के माध्यम से लगभग 500 वाहन चालकों की जांच की गई है।
दिनांक 21 सितंबर 2023 को उपक्षेत्रीय परिवहन कार्यालय अकोला में कलेक्टर अजित कुंभार द्वारा जिन वाहन चालकों को चश्मे के लिए डॉक्टर द्वारा अनुशंसा की गई थी, उन्हें चश्मे वितरित किए गए। उपक्षेत्रीय परिवहन अधिकारी अकोला जयश्री दुतोंडे, प्रमोद इंगले, नेत्र रोग विशेषज्ञ हेमंत काले, प्रफुल्ल मेश्राम, संदीप तुकराने, अभिजीत टेल, मोटर वाहन निरीक्षक कृष्णा नेवरे, लेनिन ढाले, गजानन मरने, गोपाल पंचोली, अंशुल मुर्दिव, विनोद जाधव, भागवंत चोपड़े, मनोज शेलके, सहायक मोटर वाहन निरीक्षक और साथ ही साथ सुनील सोलंके, लेखा परीक्षक उपक्षेत्रीय परिवहन कार्यालय और प्रभात किड्स के बस चालक, स्कूल ऑफ कॉलर्स के ऑटो वाहन चालक एवं अन्य यात्री वाहन चालक आदि उपस्थित थे। INBCN NEWS के लिए असगर खान की रिपोर्ट। पारशिवनी तहसील सीमा के इटगांव, तमसवाड़ी, पारडी, खंडाड़ा, निम्बा, सकरला, करभाड़, दहेगांव, पारशिवनी से रोजाना हजारों नागरिक रोहना चनकापुर मार्ग से आना जाना करते हैं। रोहना चनकापुर रास्ते की हालत खस्ता होने से इस रास्ते से गुजरने वाले छोटे बड़े वाहन चालकों को रोजाना परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। रास्ते की गिट्टी जगह जगह उखड़ जाने से रास्ते में बड़ी बड़ी दरारें होने लगी है। गड्ढे पड़ने से उनमें बरसात का पानी भर जाता है। जब उसी पथरीले रास्ते से होकर किसान, महिला, बच्चे, सरकारी कार्यालय में कर्मचारी, निजी संस्थानों में काम करने वाले स्कूली छात्र छात्राओं को रोज आना जाना पड़ता है। फिर भी इस रास्ते की मरम्मत नहीं होने से ये सभी आए दिन परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। पानी से भरे पथरीले गड्ढों से वाहन चालकों को वाहन चलाना पड़ता है, जिससे आए दिन दुर्घटनाएं बढ़ती जा रही है। हादसों का रोजाना सामना आम नागरिकों को करना पड़ रहा है। इस रास्ते के निर्माण कार्य के लिए दो करोड़ रुपए राशि का प्रावधान किया गया था, पर इस राशि को खर्च करने से पहले ही इस राशि को राज्य सरकार की ओर से रोक लगाई गई, जिसकी वजह से इस रास्ते का काम आज तक नहीं किया गया, जिसके विरोध में फलस्वरूप आज गुरुवार को इलाके के सभी गांव कस्बों से लोग एकत्रित होकर जिला परिषद सदस्य अर्चना भोयर के नेतृत्व में मोर्चा निकाला गया। रास्ते में पड़े गड्ढों का फूलमाला अर्पित कर जिले के पालक मंत्री के साथ महाराष्ट्र सरकार का निषेध कर महाराष्ट्र सरकार के विरोध में नारेबाजी कर विरोध प्रकट किया गया। वहीं इस रास्ते का मरम्मत का काम जल्द से जल्द पूरा करने की मांग भी इस वक्त की गई। शामिल स्थानिकों द्वारा इस मामले की अगर इस रास्ते की मरम्मत नया निर्माण कार्य समय रहते नहीं किया गया तो आने वाले दिनों में तीव्र आंदोलन की चेतावनी। आंदोलन में शामिल गोपाल बुर्डे, निकेश भोयर, दीपक भोयर, चांगदेव डोईफोड़े, नलिनी लक्षणे, दुर्गा नारनवरे, मसाराम गोनमारे, स्वाति घारड, सुनील परतेती, सोनू सोनू अडाऊ, दादाराव मोहनकर, रमेश महालगावे, साधना डोईफोड़े, जयश्री महालगावे, शिवा शेंडे, राजेंद्र धोटे, केशव डोईफोड़े, राजकुमार कोल्हे, कृष्णा डोईफोड़े, सूर्यबान धारड़, हंसराज खंडसे, मारोतराव डोईफोड़े, साथ ही साथ बड़ी संख्या में स्थानिक नागरिकों द्वारा किया गया।
पारशिवनी से बीसीएन के लिए संवाददाता रुपेश खंडारे की रिपोर्ट। ऐसी ही ताजा खबरों के लिए जुड़े रहिए INBCN News के साथ।